लिए। तो ये भरोसा जो है ये एक दे रहे हैं मदन कौशिक ये कहते हुए कि किसी को भूखा नहीं रहने दिया जाएगा और मदद जो है वो हर हाल में पहुंचाई जाएगी, क्योंकि लॉकडाउन एक तरह से रामबाण है जब आप बात करते हैं इस अदृश्य बीमारी से लड़ने की दिशा में एक कारगर कदम का। डॉक्टर मलिक लगातार हमारे साथ हैं। डॉक्टर मलिक, मैं अब ज़रा कुछ और चीज़ों के ऊपर भी प्रकाश डालना चाहती हूँ। ट्रिपल टी जिसकी लगातार बात हो रही है, लॉकडाउन का दूसरे चरण में जब हम प्रवेश करेंगे, अगर हम प्रवेश करते हैं लॉकडाउन के दूसरे चरण में, तो tracing, Testing, Treatment, इसकी दिशा में आपको हमारा देश कितना तैयार लगता है?
देखिए, ये बड़ा एक ट्रिपल टी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बल्कि इसके पाँच कंपोनेंट्स हैं। ये आपने बड़ा अच्छा बताया कि tracing, Testing and Treatment है ना, और इसके साथ में एक कंपोनेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, वो है आइसोलेशन एंड पर्सनल प्रोटेक्शन। ये पाँच अगर हम तंत्रों को अच्छे से लेके चलेंगे तो हमारे को कोरोना से हम फाइट करने में बड़ा आसान रहेगा। अब Tracing में तो ये है कि जो भी कोविड के पेशेंट हैं उनके आसपास के लोगों को हम ट्रेस करें, उसके बाद उनको हम टेस्ट करें और उनमें से जो पॉजिटिव आता है उनको ट्रीट कर दें, तो इससे सारी तरफ से कोरोना घिर जाएगा हमारे पास में। एक तो उससे प्रिवेंशन भी हो जाएगी, आइसोलेशन भी हो जाएगी और साथ में Treatment भी हो जाएगा और बीमारी फैलने से भी रुक जाएगी। तो ये ट्रिपल टी बहुत एक अच्छी चीज़ है जिसके अंदर मैंने दो चीज़ें और ऐड की हैं जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट है। पर्सनल प्रोटेक्शन तो हमारे को लॉन्ग टर्म में लेनी ही लेनी पड़ेगी, चाहे लॉकडाउन खुल जाए तो भी हमारे को लेनी पड़ेगी। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है।
अच्छा सर, मैं चाहती हूँ इस बात को एक बार फिर से आप अंडरलाइन करें।
मैं अब आपको ये बताना चाह रहा हूं कि हम लोग,
अभी भी मैं देख रही हूँ डॉक्टर मलिक, अपने अनुभव से मैं बता रही हूँ, मेरे ख्याल में पैनल में जितने भी सम्मानित सदस्य हैं सब इस बात से सहमत होंगे। अभी भी हम अपनी सोसाइटीज़ में देख रहे हैं कि लॉकडाउन के इस माहौल में भी लोग अपने बच्चों को बाहर लेकर आ रहे हैं, कोई मास्क नहीं है, मॉर्निंग वॉक्स पे जा रहे हैं, सैनिटाइज़र का उस तरह से इस्तेमाल नहीं हो रहा। आप डॉक्टर होने के नाते एक बार News18 India के इस मंच से अपील कीजिए सर, और बताइए लोगों को कि जो प्रधानमंत्री ने कहा है वो बिल्कुल सच है। मास्क लगाना और सोशल डिस्टेंसिंग अब हमको शायद जिंदगी भर अपनी आदत में शुमार करना होगा, ये अच्छी आदत है। डॉक्टर साहब,
आपने आपने बिल्कुल सही कहा, ये बहुत सही बात आपने कही है कि ये हर व्यक्ति को जानना बड़ा ज़रूरी है। जिन बच्चों को आज हम बाहर लेके घूम रहे हैं, जिनके की अभी तक तो हम अपने रिस्क ले रहे हैं उनको, अगर हम मॉर्निंग वॉक्स के ऊपर जा रहे हैं तो हम रिस्क ले रहे हैं। डब्ल्यू एच ओ कहता है इंडोर एक्सरसाइज करो, एक्सरसाइज को मत छोड़ो, लेकिन इंडोर एक्सरसाइज करो। जहां पर आपकी वहां पर लॉकडाउन है वहां पे तफरी के लिए बाहर बिल्कुल मत जाओ। कई बार ऐसा होता है बहुत इंपॉर्टेंट ग्रोसरी लेने आपने जाना है तो वो भी हफ्ते में एक बार कोई व्यक्ति जाए और उसके बाद सारी ग्रोसरी लेके आ जाए। तफरी के लिए अगर कोई बाहर जा रहा है ये बहुत खतरनाक है और ये उसी प्राणी के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक है, कम्युनिटी के लिए तो खतरनाक है ही है, उस प्राणी के लिए भी बहुत ज़्यादा खतरनाक है, जहां पर सरकार ने अपने विवेक से डिसीजन लिया कि बाहर निकलना। मैं ये बताना चाहूँगा, बाहर समझ लो कि एक लक्ष्मण रेखा है, बाहर निकलते ही भस्म हो जाएंगे, तभी ये आइसोलेशन जो है वो चलेगा, नहीं तो कारगर नहीं होगा। और हम सबको एक सोशल आइसोलेशन, हम सब एक ही किश्ती में चल रहे हैं, आधे लोग अगर बाहर निकलेंगे आधे अंदर रहेंगे तो अंदर रहने वालों की भी तपस्या भंग हो जाएगी, उनको भी नुकसान होगा। तो ये समझना बड़ा जरूरी है। दूसरी चीज मैं ये भी बताना चाहूंगा, सोशल आइसोलेशन के साथ में आपको बहुत सारी चीजें और भी फॉलो करनी पड़ेंगी, पर्सनल हाइजीन फॉलो करनी पड़ेगी, बच्चों को एजुकेट करना पड़ेगा, बीमारी क्या है, कैसे होती है, बच्चों के हाथों को धुलवाना पड़ेगा, ये सारी चीजें हमारे को बतानी पड़ेगी। उसके बाद हमारे को अपने बुजुर्गों को प्रोटेक्ट करना बड़ा जरूरी है। यहाँ पे आपके माध्यम से बताना चाहूंगा, 15% की डेथ हो जाती है अगर वो कोरोना होता है उन्हें, if they are more than 80 years, और 6.3% की डेथ हो जाती है अगर वो डायबिटिक हैं। तो हमारे जितने वल्नरेबल लोग हैं, जो अनकंट्रोल्ड डायबिटीज वाले हैं, हमारे बुजुर्ग हैं, हमारे हार्ट डिजीज वाले पेशेंट्स हैं, अस्थमा है, ब्रोंकाइटिस है, बच्चे हैं, प्रेग्नेंट महिलाएं हैं, इनको हमें स्पेसिफिक प्रोटेक्शन देनी बड़ी जरूरी है, नहीं तो ये दिक्कत कर देगी। तीसरी चीज देखिए, हमारे दो डिवाइड हैं, इससे मैं समझाना चाहूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। आप उन देशों का हाल देख लीजिए, चाहे उनकी इकोनॉमी कितनी स्ट्रांग थी, चाहे उनकी हेल्थ केयर कितनी स्ट्रांग है, आज भी 2000 लोगों की मृत्यु हो रही है अमेरिका के अंदर, आज भी 500 लोगों की मृत्यु हो रही है इटली के अंदर। आप ये देख लीजिए, हम तो कुछ भी नहीं है उनके सामने इकोनॉमी और उसमें अगर उसके बाद हम लापरवाही कर जाएंगे तो हमारी 130 करोड़ की जनता है, यहां पर अगर ये बीमारी फैली तो दिक्कत हो जाएगी। तो ये हमारे को नियमों के साथ में, isolation comes with certain riders, ये कुछ नियमों के साथ में आइसोलेशन आता है, आइसोलेशन ऐसे नहीं आता, ये नहीं है घर में बैठ गए तो आप बच गए, घर में बैठने के बाद में सारे आपको मेजर्स करने पड़ेंगे।
हम्म।
और ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि वल्नरेबल ग्रुप अपने आप को बहुत ज्यादा सुरक्षा में रहे।
मैं उम्मीद करती हूँ डॉक्टर साहब ये जो बहुत ही लाउड और क्लियर आप मैसेज दे रहे हैं ना, बहुत स्पष्ट शब्दों में, हो सकता है कई दर्शकों को ये चुभ भी रहा हो, पर ये आपके काम की चीज़ है, इसीलिए मैंने डॉक्टर साहब से विशेष अनुरोध किया कि वो एक्सपर्ट हैं इस फील्ड में, अगर वो आपको कहेंगे तो आप सुनेंगे उनकी बात। ये एक लंबी लड़ाई है और इसमें जब देश के प्रधानमंत्री कहते हैं कि मास्क का इस्तेमाल कीजिए, सोशल डिस्टेंसिंग रखिए, तो यकीन मानिए वो हम सबकी भलाई के लिए, इस देश की भलाई के लिए ये अपील कर रहे हैं। डॉक्टर संबित पात्रा लगातार मेरे साथ हैं। डॉक्टर पात्रा, अगर डॉक्टर मलिक की बात में आपको जोड़ना चाहें तो बिल्कुल वो जोड़ें, लेकिन इसके अलावा मैं आपसे ये जानना चाहूँगी, ये जो रेड जोन, ऑरेंज जोन और ग्रीन जोन, इस एक मॉडल की बात हो रही है, एक इस प्लान पर काम करने की बात हो रही है, आपको लगता है कि अलग-अलग राज्यों की परिस्थितियों के हिसाब से हॉटस्पॉट्स को ध्यान में रखते हुए ये एक कारगर तरीका हो सकता है आगे बढ़ने का और कोरोना के फैलाव को रोकने का?
नहीं, इसमें कोई दो मत नहीं है कि ये एक साइंटिफिक टेम्परामेंट के साथ चॉकआउट किया हुआ प्लान है। जोन्स में डिवाइड करना, हॉटस्पॉट्स को पिकअप करना, उनको कंटेनमेंट में रखना लोगों को, ये बहुत ही साइंटिफिक टेम्परामेंट के साथ किया हुआ काम है। मगर हाँ, मैं डॉक्टर मलिक ने जो कहा और आपने जो थ्री टी के विषय में कहा, tracing, testing and treatment, उसके विषय में आंकड़े देना चाहता हूं, क्योंकि मैं सरकार के पार्टी के प्रवक्ता के नाते बैठा हूं, तो देश को आश्वस्त करना कि किसी भी विषय को लेकर घबराना नहीं है, हमारे पास सब कुछ है, टेस्टिंग के लिए भी और ट्रीटमेंट के लिए भी, वो आंकड़े में प्रस्तुत करता हूं ताकि लोग आश्वस्त रहें। टेस्टिंग देखिए, जनवरी के माह में अंत में जब ये टेस्टिंग का प्रक्रिया आरंभ हुआ तो एक टेस्टिंग केंद्र था, एक लेबोरेटरी थी, एक लेबोरेटरी से बढ़ता चला गया और आज के डेट में 228 लेबोरेटरीज हैं और अप्रैल के अंत तक 300 लेबोरेटरी टेस्टिंग के लिए रेडी हो जाएंगे। नंबर एक, आज के डेट में 2 लाख टेस्टिंग हो चुकी है। आज के डेट में लगभग 18,000 टेस्टिंग प्रतिदिन हो रही है और जितने किट हमारे पास अवेलेबल है वो आने वाले 6 महीने तक सभी टेस्ट हो सके उसके लिए पर्याप्त है। तो 6 महीने के लिए हमारे पास टेस्टिंग किट अवेलेबल है, किसी को भी पैनिक मोड में जाने की जरूरत नहीं है। हाँ, मगर कुछ राज्यों के पास, जैसे कि आज आईसीएमआर की जो अध्यक्षा है मिस दत्ता, कलकत्ता की, वेस्ट बंगाल की, उन्होंने अपने इंटरव्यू में कहा कि हमारे पास 27,500 टेस्टिंग किट तो है, किंतु राज्य सरकार अंडर टेस्टिंग करा रही है, टेस्टिंग करा ही नहीं रही है। ये उचित नहीं है। सभी राज्य सरकारों से अपील है कि टेस्टिंग किट है, आप संख्या छुपाए ना, आप टेस्टिंग कराएं। नंबर एक।
हम्म।
नंबर दो, ट्रीटमेंट। ट्रीटमेंट के लिए कुछ आंकड़े मैं देता हूं। आज के डेट में पूरे भारतवर्ष में 586 कोविड डेडिकेटेड हॉस्पिटल्स हैं। आज के डेट में कोविड के ट्रीटमेंट के लिए एक लाख चालीस हजार डेडिकेटेड बेड है। आज के डेट में कोविड से ट्रीटमेंट के लिए ग्यारह हजार डेडिकेटेड आईसीयू बेड है। आज के डेट पे कोविड से ट्रीटमेंट के लिए लगभग सोलह हजार डेडिकेटेड वेंटिलेटर है। जहां तक पीपीई, क्योंकि खुद डॉक्टर्स यहां बैठे हुए हैं, पुलिसकर्मी भी हैं यहाँ पे, पीपीई किट के बारे में जो पर्सनल प्रोटेक्शन किट होता है उसके विषय में क्वेश्चंस होता है।
हम्म।
मैं क्लियर कर दूं कि जब पूरे हम इस प्रकरण में गए थे कोरोना वायरस में, उस समय हिंदुस्तान में कोई पीपीई मैन्युफैक्चरिंग नहीं होती थी, बाहर से ही मंगाया जाता था, निर्यात किया जाता था। आज के डेट में 39 फैक्ट्रीज मिलके पीपीई किट हिंदुस्तान में बना रही है और 27 लाख किट हिंदुस्तान में बन के तैयार हो चुकी है, जो राज्यों में जिनको डिसबर्स कर दिया गया है।
ठीक है।
वेंटिलेटर भी पहले हिंदुस्तान में नहीं बनता था, आज के डेट में पचास हजार वेंटिलेटर भारत की सरकार ने यही बनाया है, जिसमें एक बड़ा हाथ डीआरडीओ और नेवी का भी है। यह अपने आप में बहुत बड़ी बात है।
हम्म।
ट्रेसिंग में मैं कहूंगा, आपने थ्री टी तो कह दिया, मगर याद रखिए इन सभी थ्री टी के ऊपर अगर एक और टी हो जाए तो वो बहुत घातक सिद्ध होगा। याद है तबलीगी, अगर तबलीगी जैसा अपरिपक्वता, तबलीगी जैसे एक षड्यंत्रकारी नीति, मतलब कोई भी व्यक्ति या कोई भी संगठन या कोई भी संस्था दिखाती है तो सारा टी धरा का धरा रह जाएगा। इसलिए परिपक्वता के साथ इन तीनों टी का पालन किया जाए।
जो तबलीगी वाली बात आपने कही, क्योंकि मेरे साथ मदन कौशिक जी।